असलाम हुलेकुम आज की इस वीडियो में हम जो प्रेक्टिकल सेंटर के जो कॉंप्रेंसिव एक्जैम्स हो तो उनके सेंटर में मैं आपको वह सॉल्फ करवा रही थी तो उसके मैंने तक्रीपन चार पार्ट मैंने आपको अप्लोट कर दिये थे जिसके अंदर उसमें कुछ तो आज की इस वीडियो में कुछ नमर टैन सोल्फ करेंगे प्रेक्टिकल सेंटर का जो कम्रेंसिव एक्जैम्स है फिजिक्स का और मैट्रिक लास का ठीक है हम वह सॉल्फ कर रहे थे तो आज मैं आपको वही सॉल्फ करवाऊंगी तो हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडिय है आप वहां पर इस में से शोट और लॉंग वहां से आप देख सकते हैं जो डेरिवेशन्स हो अगर हैं वह मैंने वहां मतलब मैंने अपनी चैनल पर सॉल्फ करवाई हुई है लिकर अगर एक आद कोई इसी रहती हो शायद वह मैंने ना करवाई हैं तो आप मुझे बता स करोगी इसके अंदर मैं कोई नमर 11 होगा वह भी मतलब इसी का है तो जब यह मेरे तीनों तमाम यह जो प्रॉबलम से सॉल्फ हो जाएंगे उसके बाद में जो हैं जो हमारी बुक के हर चेप्टर के एंड में जो एक्सराइस किवन होदी है उसके जो मैं फिलिंदे ब्लैंक कि आप जो बैल आइकन हैं उसके भी आप क्लिक कर दें ताकि जो मेरी नई आने वारी वीडियो से उसकी जो नोटिफिकेशन ने आपको वक्त पे मिल सकें ठीक है तो हम स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को जो के हमारे पास से कुछ नमर 10 प्रैक्टिकल सेंटर का जो उसमें जो मेरी पास पेपर था उसमें आपको सही से दिखता नहीं है मुझे बता है शायद इसमें आपको सही से यह नजर आ चाहिए ठीक है यह मैं रख देती हूं नीचे तो यहां पर 10 क्या है हमें 10 करना ठीक है आपको 10 देखना है विद वोट गॉस्टेंट व्लोसिटी के ना 1960 वॉर्ट मोटर रहे सब्सक्राइब किस विलोसिटी से एक मतलब एक हमाइं पास मोटर है उसकी हमें पावर गिवन कितनी है 1960 वॉट है वो क्या कर रही है वो 100 kg के मास को उपर की तरफ लिफ्ट कर रही है ठीक है उपर की तरफ क्या कर रही है उठा रही है तो वो यह किया रही है कि वो किस विलोसिटी से वो जो मोडर है उस 100 kg मास को उपर की तरफ उठा रही है हमें वो बताना है सिंपल हमें क्या given है? मास given है, power given है, उन्होंने कहा है कि आपको velocity बतानी है और अगर आपको ना समझ मैं क्या given है तो यह बात मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि हमें जो है उनको यूरिट होता है उसको देखे हमें पहचानना होता है कि हमारे पास क्या given है सही तो यहाँ पर क्या है कि हमें velocity फाइंड करनी है power हमें given है और हमारे पास यहाँ पर mass given है, तो हम कर लेते हैं इसको solve और यह हमारे पास टिपन नमबर 8 का 3rd problem है मतलब यह है 8.3 तो बना लेते हैं data यह हमारे पास 10 है तो हमें क्या करना है यहाँ पर power हमें given है, कितनी 1,9,6,0 क्योंकि वाट जो है power का ही unit होता है सही, और mass हमारे पास given है यहाँ पर 100 kg power given है हमारे पास mass given है उन्होंने हमें कहा है कि आपको velocity बतानी है कि कि विलोसिटी से वो मास को उपर की तरफ लिफ्ट कर रही है आपको वो velocity बतानी है ठीक है तो power का formula जैसे कि हम जानते हैं कि हमने दो ही formula हमने power के formula बढ़े है वो कौन से हैं कि power is the rate of doing work कि मतलब काम करने की मतलब यह जो rate of doing work होता है वो हमारे पास होती है पावर एक formula हमारे पास यह हमने देखा है दूसरा formula हमने देखा है पावर जो है प्रोड़क्ट को force and velocity मतलब यहां कि पावर जो है प्रोड़क्ट है force and velocity का अब आप यह देखें जिए पहला वाला formula है वहाँ पे work भी है तो यहाँ पे हमारे पास नहीं time given है नहीं work है तो हम यह formula हमत अप्लाइ नहीं कर सकते लेकिन अगर हम second formula को चेक करने तो वहाँ पे लिखा है P equal F into V मतलब power, force and velocity force हमारे पास यहाँ नहीं है power है और velocity हमें find करनी है मतलब velocity यहाँ पे है और यहाँ पे हमें find करनी है तो इसका मतलब यह है कि हमें यह second वाला formula ही apply करना होगा तो हम apply कर देते हैं यह second formula तो लिख देती हूँ मैं यह second formula इसको मैं कर रही हूँ question number one one मैंने क्यों कहा क्यों कि आप देखें यहाँ पे हमारे पास power given है force हमारे पास नहीं है velocity हमें find करनी है तो हम पहले force find कर लेंगे ठीक है तो इसलिए मैं नहीं आप इसको question number one कर देखें अब हम यहाँ heading डालेंगे 4F मतलब हम पहले force find करेंगे अब हमें पता है कि जो force है मतलब वो किसके equal होती है force equal है M A के force किसके equal है force equal है M A के और यह बात हम अच्छे से जानते हैं कि अगर कहीं पर height की बात आ जाती है तो जो A है वो equal हो जाता है G के मतलब एकसलरेशन है वो change हो जाता है gravitational acceleration में क्योंकि उन्होंने कहा है कि जो motor है वो उस mask को उपर की तरफ लिफ्ट करें क्योंकि height आ गई है तो यहाँ पर एक ही जगह क्या जाएगा G आ जाएगा तो हम यहाँ पर यह लिख सकते हैं फिकोल है M G के ठीक है तो force हमें find करने थी M हमारे पास है 100 और G हमें पता है 9.8 को 100 से multiply करेंगे तो force हमारे पास आ जाएगी 980 newton यह हमारे पास आ गई है force अब हमें क्या करना है इस force की जो आई है हमारे पास इसको हम equation number 1 में put करेंगे तो हम करेंगे put F in equation 1 ठीक है जब हम इसको equation number 1 में put करेंगे तो क्या होगा P हमारे पास है P equal F into V तो P हमारे पास है 196.0 हम लिख देंगे उसकी value force अभी हमने find की है वो है 980 और velocity हमें find करनी है तो उसकी जगा V ही आ जाएगा अगर आपको यह नहीं नजर आ रहा है तो अपने mobile की full screen करें आपको यह नजर आ जाएगा ठीक है तो यहाँ पर क्या है 980 V के साथ multiply हो रहा है महाँ जाएगे divide हो जाएगा तो यह हो जाएगा 1960 divided by 980 तो जब हम इसको divide करेंगे तो answer हमारे पास आएगा 2 तो velocity क्या हो गए है 2 meter per second मतलब वो जो motor है वो 2 meter per second की speed से 100 kg mass को उपर की तरफ lift कर रही है और यह हमारे पास आ गया है answer जो कि हमारे पास book का tip number 8 का 3rd problem 8.3 है यह ठीक है तो यह हमने question number 10 का जो पहला वाला part था वो हमने solve कर लिया है अब हमें क्या करना है अब हमें जो इसके आगे का पार्ट है मतलब जो और करके given है अब हम वो solve करेंगे तो हम देख लेते हैं कि उसमें हमारे पास क्या given है यह और करके है तो मैं यह लिख देती हूँ और ठीक है हम बना रहते हैं इसका data तो क्या given है यह रहा 10 पे और यह 10 हमने भी कर लिए इसके बाद जो और करके अब मैं आपको यह करवा लो अब audio of mask 0.1 kg is attached to a spring and place or not frictional as horizontal table के हमारे पास क्या है कि spring है समझें आप यह spring है इसके साथ मैंने यहां पर एक mask को attach कर दिया है इसके स्कोने पर जिसका mask 0.1 है तो उसको हमने एक frictional as table के ओपर हमने रख दिया है ठीक है फिर उन्हें ने कहा है कि a force of 5 Newton is applied कि हमने कहा कि हमने 5 Newton की force apply की है उस पे and the spring is stretched through 20 cm कि हमने कहा कि यह spring रखा हुआ जब हमने इसके ओपर 5 cm की force apply की तो force apply करने के जिसी spring है यह क्या होगा यह stretch हुआ मतलब यह खिचा कितना stretch हुआ यह हुआ 20 cm तक यह अभी इतना था ना जब मैंने force apply की तो force apply करने की वज़े सी यह कितना हुआ 20 cm यह stretch मतलब यह खिचा सही तो वह यह कह रहे है find the value of spring constant आपको क्या करना है spring constant की value को find करना है और यह हमारे पास chapter number 10 का पहला problem है और chapter number 10 की problem ने आपको नहीं करवाय थे क्योंकि मैंने का था यह इतने important नहीं है वह इसका एक ही problem important है जो के है 10.1 और 10.1 ही है तो आपको बस chapter number 10 से यह 10.1 ही attempt करना है और इसी की तरीके से इसका solve example भी है 10.1 की तरह ही इसकी solve example भी है तो आप वह solve करना चाहते हैं तो वह कर लें और बसी 10.1 ही इसका important है सही तो हम बना लेते हैं इसका data हमारे पास क्या की given है यहाँ पर हमारे पास mass given है mass हमारे पास है कितना 0.1 kg अच्छा उसके बाद हमारे पास given है a force of 5 newton हमने force कितनी apply किए force हमने apply किए 5 newton की तो यहाँ पर आजेगी force equals 5 newton उसके बाद लोने कहा कि वह जो stress में दब जो खीचा है वह कितना हुआ है वह 20 cm हुआ तो उसको हम एक से डिनोट करते हैं जो कि हमारे पास है 20 cm सही अब क्या find करना है हमें find करना है spring constant और spring constant क्या होता है वह होता है k तो k हमें find करना है यह हम लिखेंगे required में और यहाँ पर आजाएगा solution अच्छा आप भी देखें किस तरीके से कि यह हमारे पास आप समझें एक spring है उस पे हमने एक mass हमने यहाँ पे है 0.1 kg का अब जब इसके ओपर मैंने इसके 55 newton की जब मैंने 4 supply की है यह जो spring से थोड़ा सा खूल गया है ठीक है stretch हुआ है तो पहले यहां ता अब यहां से लेकिए यहां तक आ गया तो यह जो चीज होती है यह किलाती है x और यह हमारे पास given है 20 cm सही तो इसके लिए जो formula है वह हमारे पास क्या है f equal है k x यहां पर जो f है वह force है जो k है वह spring constant है और जो x है यह क्या है जो जितना वह displace होगा जो spring है जितना वह displace होगा यह वह x है ठीक है हमें force हमें given है k हमें find करना हि x हामें given है लेकिन x है cm में क्यूंकि आप ज्यानते है कि जो distance हतके उसको हम meter में करते हैं cm में deste नहीं करते हैं स्थी meant हम क्या करेंगे cm को meter में convert करेंगा उस लिए हम क्या करते हैं माने के लिए हम डिवाइट करेंगे 100 से क्योंके 1 मीटर में होते हैं 100 सेंटी मिटर और जब मैं 200 को डिवाइट करूंगे 100 से तो आंसर आएगा हमारे पास 0.2 तो यह होजाएगा 0.2 मिटर अब इस 0.2 को हम लिख देंगे यहां X की जगा तो F की जगा पर आजएगा 5 के हमें फाइंड करना है कि A से ही लिखा X के जगा पर आजएगा 0.2 क्योंकि हमें K फाइंड करना था 0.2 यहां मल्टिप्लाइ का है वहाँ जाएगा तो यह हो 25 तो के हमारे पास है 25 न्यूटन पर मिटर और न्यूटन पर मिटर क्या है न्यूटन पर मिटर हमारे पास यूनिट होता है स्प्रिंग कॉंस्टेंट का और यह हमारे पास आ गया है अंसर और अगर आपको इसका यूनिट याद ना हो तो unit याद करने का असान तरीका ये है formula तो आपको याद है formula हमारे पास क्या है formula हमारे पास f equal है k x अब क्योंकि हमें k का formula find करना है तो x यहाद के साथ multiply का है वहाँ जेकि क्या हो जाएगा divide हो जाएगा तो वो हो जाएगा f upon x equal to k ठीके तो f क्या है force है और हमें पता है force का unit होता है newton और x क्या है वो displacement है उसका unit हमारे पास पता है meter होता है तो इस तरीके से हमारे पास spring constant का unit आ गया है जो कि है newton पर meter तो अगर आपको unit याद ना हो तो आप इस तरीके से formula से बना सकते हैं तो इसी का formula नहीं इसी का unit नहीं बलकि आप तमाम unit जो है आप इस तरीके से किसी भी formula से उनकी unit आप easily यहां से find कर सकते हैं तो यह हमने question number 10 था उसका जो और करके जो हमारे part given था वो भी हमने solve कर लिया है अब हम चलते हैं part 3 मतलब उसके और की तरफ जो third हमें जो problem इसमें given है उसकी तरफ तो यहां मैं लिख देती हूं और हम बना लेते हैं उसका data ठीक है अब इसमें हम देख लेते हैं हमारे पास क्या given है तो यहां पे हमें क्या given है और करके calculate the speed of light in glycerine if its index of reflection is 1.47 क्या हमें क्या करना है speed of light find करना है glycerine में जबकि उसका जो refractive index है वो हमारे पास है 1.47 तो यह हमारे पास एपर नमबर 14 का पहला problem है 14.1 है यह हमारे पास तो refractive index को हम denote करते है small letter जो n है उससे तो हम यहां लिख देंगे n equal 1.47 और इसका कोई unit नहीं होता क्योंकि यह ratio है और हमें पाता है कि ratio का कोई unit नहीं होता सही n हमें find करना है साथ में उन्होंने कहा है कि आपको velocity find करना है velocity in glycerine मतलब ठीके speed of light हमें find करना है कि इसमें glycerine में तो यहां मैंने simple V लिख दिया है उसके बाद हमें क्या find करना है मतलब V हमें find करना है तो हम इसको कर लेते हैं solve heading डाली मैंने solution की और अगर आप कोई नजर नहीं आ रहा है तो आप अपनी इसकी जो mobile है उसकी आप full screen करें आपको यह पूरा तक दिख चाएगा क्योंकि काफ़ बच्चे मुझे से हर वक बोलते रहते हैं कि हमें नजर नहीं आता तो आप अपने mobile की फूल स्क्रीन करेंगे तो आपको नजर आ जाएगा ठीक है तब हम यहाँ पर फॉर्मॉला लखें लिखेंगे रिफ्रेक्टिव इंडेक्स क्योंकि एन से दिनोट करते हैं तो एन हमारे पास एक्वल है स्पीड ओफ लाइट इंडेक्स एन एर डिवाइड़ वाय एस पीड ओफ लाइट मिडियम मतलब क्यों कि स्पीड ओफ लाइट जो एर में होती है उसको हम रखेंगे उपर और किसी भी मीडियम के जो speed of light लोग से हम लखेंगे नीचे चाहे वो कोई साभी मीडियम हो तो इस तरीके से हम speed of light in air को हम कह देते हैं V1 और speed of light in any medium उसको हम कह देते हैं V2 तो इस तरीके से हमने यहाँ पर V find करना था तो speed of light हमें किस पर find करना है इसका मतलब है कोई ना कोई वो मीडियम है तो इसलिए हम यहाँ पर लिख देंगे V2 तो N इक्वाल है V1 अपॉन V2 के और V1 हमाँ पास एक constant value जो कि हमें पता होने चाहिए और वो है 3 exponent 8 क्योंकि speed of light in air कितनी होती है वो होती है 3 exponent 8 meter per second सही तो हम क्या करेंगे यहाँ पर हम इनकी values को पॉट करेंगे तो कर लेते हैं N की जगा पर मैं लिखूंगी 1.47 आगे कर लेते हूं ठीके N की जगा पर मैं क्या लिखूंगी 1.47 और उदर है speed of light in air जोके constant value है और वो होती है 3 exponent 8 इसको मैंने ऐसे ही लिखा divided by नीचे क्या था वीटू हमें find करना उसको मैंने ऐसे लिखा अब यहाँ वीटू क्या है divide का है वहाँ जिके multiply होगा हो जाएगा और 1.47 multiply का है यहाँ पैके divide हो जाएगा ठीक है तो यह V2 equal होगा 3 exponent 8 divided by 1.47 अब हमें क्या करना है simple इसको divide करना है अच्छा काफ़ बच्चे कहते हैं कि आप simple calculator से बताएं कि हमें divide करना नहीं आता यह multiply करना नहीं आता तो आप देख रहें मेरे पास सी बेशक scientific है लेकिन मैं आपको simple के तरीके से ही करवाऊंगी क्यूंकि अभी मेरे तरीके से मल्टिंट्प्ला करने का तरीका हिय Tibet at the only thing आप उसको ना देखें आप उसको ignore कर दें सिंपल आप क्या देखें कि यहां 3 Divide हो रहा है बसंपपो और सब्सक्राइब करें उसको ना देखें sen बहां सिंपल क्या करना है च्ड़ी को divide करना 1.47 जो simple calculator हम उससे easily हम divide कर सकते हैं तो आप क्या करें 3 को आप divide कर दें 1.47 से answer क्या आया है 2.04 यह तो simple हो सकता है न डिवाइट तो हम क्या लिखेंगे हम यहां लिख देंगे 2.04 सही और उसके बाद यहां पर हम आपस 10 की पावर क्या है 10 की पावर रेट तो हम उसको ऐसे ही है इसके साथ लिख देंगे 10 की पावर रेट answer meter per second मतलब जो speed of light glycerine में वो कितनी है वो हमारे पास है 2.04 10 की पावर रेट meter per second और यह मैंने आपको simple calculator से divide करके भी दिखा दिया है और अगर आप आपके पास यही आंसर आएगा और यह हमारे पास प्रोब्लम प्रोब्लम का पहला प्रोब्लम है तो यह हमने जो प्रेक्टिकल सेंटर के जो हम पेपर सोल्फ कर रहे हैं उसका हमने कुछ नंबर 10 भी complete solve कर लिया है जो कि उसके इंदर तीन प्रोब्लम थी तीनों प्रोब्लम मैंने आपको समझा दिये हैं अब यह हमारे पास पार्ट 5 है तो इसमें अब हमारे पास एक रहता है वह कुछ नंबर 11 रहता है उसको वह पार्ट 6 होगा तो मैं अपनी नेक्स वीडियो में अप्लो जोन हो या कुछ भी आप मुझे से पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं अपना खयाल लगें अल्ला हाफिज